वरुन दवन अनुष्का शर्मा स्टारफ फिल्म सुई धागा ने दोस्तों वाक्स ओफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया लोगों को फिल्म की कहानी और इमोशन काफी पसंद आए और फिल्म ने काफी अच्छे कलेक्शन के साथ में हिट भी करार दी और वरुन दवन की एक और हिट स्ट्रिक फिल्म इस फिल्म से जुड़ गई है साथ या नुष्का की भी फिल्म एक और शांदर प्रदर्शन करती हुई दिखाई दे रही है दोस्तों आपको बता दे वरुन और अनुष्का की ये फिल्म या शिराज प्रड़क्शन के तले बनी थी और वो चाहते थे कि फिल्म का कमाई कम से कम सौ करोड तो जरूर हो लेकिन फिल्हाल सौ करोड से ये फिल्म अब दूर नजर आ रही है आज बॉक्स ओफिस पर कई बड़ी फिल्मे रिलीज हुई है इस कारण से सुई धागा काफी ज्यादा पीछे रहे गई अब सौ करोड के कलब से क्योंकि उसके पास अब स्क्रीन मातर हजार बची है दोस्तो आपको बता दे वरुन धवन की इस फिल्म ने दोग सब्ता के अंदर 67 करोड का बिजनेस किया था और अब तक इसका कलेक्शन मातर 70 करोड के आस पास है यानि के 100 करोड का आकड़ा तो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है हलाकि दोस्तो इस प्री एक ऐसे फिल्म थी जिसने इसी तरीके से दीरे दीरे प्रेजर्शन करते हुए 100 करोड का आकड़ा पार किया था तो देखना ये होगा क्या सुईध हागा भी 100 करोड के कलब में जाएगी मेड इंडिया पर आधारी दिये फिल्म बॉक्स ओफिस पर हिट तो हो ही चुकी है अगर 100 करोड का कलब हासिल करती है तो फिल्म सूपर हिट भी जा सकती है आपको ये फिल्म कैसे लगी कमेंट बॉक्स में बताएं सब्सक्राइब करें देखो देखो और विखबर जानने के लिए